हाई फ्रेंड आज मैं लाई हूँ आपके लिए लॉक्डाउन में आप अपनी हैर कट कैसे कर सकते हो घर पर ओ भी पारलर से भी अच्छा तरीका मैंने यहाँ पे आपको बताया है बिल्कुल भी आसान आप अगर बिगनर हो तो भी इसे कर सकते हो तो यहाँ पे आपको लेर क आपके हैर को अच्छे से सुल्जा लेना है कॉम कर लेनी है देखिए जैसे मैं बता रही हूँ आपको वीडियो में आपको ऐसे ही करना है आपको बाल को आगे की तरफ लेके अच्छे से आपको बाल को कॉम कर लेना है देखिए कॉम करने के बाद आपको आगे की तरफ एक कर सकते हैं उसे भी बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा इसे ही आपको बना लेना है आगे की तरप आपको एक चोटी उसे भी आप अच्छे से सुलजा लीजिए ताकि बिल्कुल भी कोई गाटे नहों बाल में जहां पर आपको कट करना है जितनी आपको लेंद कट करनी है व अगर आपको और कट करनी है तो आप नेक्स टाइम यही स्टेप कर सकते हो यह देखे मुझे इतनी लेंद कट करनी है तो मैं एक सीजर ले लूँगी तो वहीं से मैं यहां पर कट कर लूँगी हैर को जितना मुझे कट करना है यह देखे मैं ऐसे ही कट कर रहे हूं जहां प एक दो बाल नीचे उपर होते हैं उसे आप अच्छे से ट्रीम कर लीजिए वहाँ पर यह देखिया ऐसे अगर आपके बाल थोड़े पतले है तो मैं उसके लिए दो स्टेप मैंने आगे बताए है उसे भी आप फॉलो कर सकते हो यह देखिये बिल्कुल भी एकदम स्टेप अच्छा करता है पालर में भी इतना अच्छा नहीं करता जितना यहाँ पर करता है बाल अगर आपको फ्रंट के बाल को आपको कट करना है थोड़ा सा हैवी लुक चाहिए तो यहाँ पर मैं आपको बता रहे हूँ आइब्रो टू आइब्रो अपने जो आइब्रो होती है आइब्रो टू आइब्रो आइब्रो आपको यहाँ पर लेंथ आपको कट करनी है देखि से आपको यहां पर मांग निकाल लेनी है ऐसे आपको जितनी लेंद आपको कट करनी है उससे थोड़ा सा नीचे ही आप रखिए बिल्कुल भी शॉर्ट ना किजिए अगर आपको और थोड़ा शॉर्ट चीए तो आप नेक्स स्टेप ऐसा वाला कर सकते हो यह दिके मुझे ज जैसे स्टेप बताया आपको वैसे ही करना होगा यह आपका फ्रंट कट यहां पे हो गया अगर आपके बाल थोड़े से करली है मेरे जैसे तो आप बिल्कुल भी फ्रंट कट ना कीजिए क्योंकि फ्रंट कट जो होता है करली बालों में इतना अच्छा नहीं लगता है जित second step मैंने बता है eyebrow to eyebrow तो इससे आपका front cut भी हो जाएगा उसे थोड़े बाल आपको wavy भी लगेगे यहाँ पे देखिए कान से लेके कान तक air to air partition आपको कर लेना है आगे के बाल को आगे लेना है और पिछे से एक rubber band भी आप लगा सकते हो अगर आपको comfortable ना हो तो यह देखिए ऐसे आपको बाल को आगे ले लेना है आदे बाल को आगे ले लेना है आपको और वही पे जैसे मैंने first step में बताया था चोटी आपको लगा लेनी है देखिए ऐसे आपको चोटी बनानी है एकदम उपर भी बनाई है चोटी तो आपको जितनी लेंद कट करनी है आप उतना ही कट की दिये मुझे ज़्यादा लेंद कट करने ही करनी थी क्योंकि मेरे बाल already बहुत ही ज़्यादा bouncy है अगर आपके बाल कम bouncy है तो आप कर सकते हो देखिए ऐसे आपको कट कर लेना है चाया तो आप वहाँ पर भी rubber band लगा सकते हो जितनी आपको length कम करनी है बहुती आसान तरीका है और बहुती अच्छे hair हमारे कट हो जाती है देखिए आप layer कितनी अच्छी तरह से हाए हमारे बालों में आप देख सकते हो मेरे उपर से निचे तरह बालों में layer कितनी अच्छी बन चुकी है देखिए आप ऐसी सिर्फ आप hair style कर सकते हो कोई भी आसान सी hair style फिर भी आप बहुती elegant लगोगे मैं तो सिर्फ नौर्मल से कलट लगा लेती हूँ और मैं हमेशा ज्यादा तर बालों को खुलाई रखती हूँ बहुत अच्छा bounce हो जाता है बालों में और बहुती अच्छी यहाँ पे hair style बन के आ जाती है सिर्फ एक clutch से इदी कि घर बेटे आपके पैसे तो बची रहे यहाँ पे और आपकी hair style बहुती अच्छी हो जाती है एकदम neat हो जाती है जैसे पारलर में हम जाते है तो हमें थोड़ी hair length थोड़ी हमारी short हो जाती है जो हमें चाहिए होता है वो हमें बिल्कुल मिलता नहीं है यह वाला step करके आप घर में ही आपको जितनी length चाहिए आपको जो style चाहिए वो आप कर सकते हो जितनी length आपको छोटी रखनी है जितने बाल आपको लंबे रखने है आप अपने हिसाब से कर सकते हो यह lockdown में हो या आप normal भी कर सकते हो मैं तो हमेशा ऐसे ही बालों को cut करती हूँ मैं कभी पारलर में जाके बाल को cut नहीं करती हूँ तो यह तरीका मुझे बहुत अच्छा लगता है और मेरे बाल भी इससे ज़्यादा बढ़ते है ऐसे कहते हैं किसी के हाथों से बाल ज़्यादा बढ़ते है cut करने से तो मैं तो यह यह वाला तरीका यूज़ करती हूँ तो आप भी इस लॉक्डाउन में जरूर ऐसे ही बाल कट कीजिए ताकि आपको भी थोड़ा सा पैंपर मिल सकते क्योंकि घर में हम बाहर कहीं जा नहीं सकते तो प्लीस आप भी खुद को थोड़ा सा पैंपर कीजिए अगर ये वीडियो थोड़ा भी आपको पसंद आए तो लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए अगर आपके बाल ज्यादा करली है तो बिल्कुल भी आप लेंद को शॉर्ट ना कीजिए जितनी आपको लेंद कट करनी है उससे थोड़ा सा लेंद ज्यादा रखे ये लुक बहुत अच्छा लगता है तो दोनों हैर के लिए बहुत ही अच्छा लूइक है तो प्लीस अगर वीडियो थोड़ा भी पसंद आया तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और ज्यादा शेर कीजिए ताकि आप घर पर रहकर भी अच्छा सा लूप क्रियेट कर सको हैरस्टाइल कर सको तो चलिए मिलती में आपसे अगले वीडियो में